नमस्कार हमरो स्वस्थानी ब्रत कथा क्रमीक लूप मा सुजिर अनुवैका र आजी देखी सुन्वैका संपुनलाई स्वस्थानी ब्रत कथा को आजकु कारेक्रम मा स्वागत छा र कारेक्रम मा आजकु कथा वस्तु शुरु गर्दै छो यम् ब्रम्मा वरुणेंद्ररुद्रमारुताह इस्त्विंति दिभ्याई इस्तवर् बेदै शांगपद क्रमोपनिसदर् गायंतियम् सामगा ध्याना वस्तिततद गते नमनसा पस्यंतियम् योगिनो ये सांथम् नविदू शुरा शुरगडा देवायता स्मैनमा स्रीमत चंदन चार्चित जलाप शुक्लंबरा मल्लिका माला लंकृत कुंडला प्रविलसन मुक्ता वली शोबिता सर्व ज्यान निदान पुष्तक धरा रुद्राचे माला धरा बागदे बीबन दाम भुजे बसुतुमे त्रैलोक्यमाता चिरम् मुकं करोती बाचालां पंगुलंगये ते गिरिम् यत किर्पातमं बंदे परमानंद वादवं नमो भगवते तस्मै व्यासाय मितते जसे यश्य प्रसद्याच्छामी नारायन गथामिमां नारायनम नमस्कृत्य नरम्चैब नरोतमं देविम् सुरुशुतिम् व्यासं ततो जय मुदिराये सास्टगं नमनम् कृत्वा स्वास्थानिम् परमेश्वरिम् कथाम् सुदोप माम् ध्यव्याशुत्ता अभिष्टा फलं लभे कुमार्जी आग्या गर्नोंचा हे अगस्ते मुनी तहां ओप्रांत कन्यधान को दिन आयो रविष्णुली महादेवलाई पर्खे आयनन बनी दच्छे पर्जापती को घर गए दच्छे पर्जापती ले पने सम्पुण सामागरे तयार गरी एग्ये गराई विदी गरी सके कन्यधान दिन तयार भए महादेवले वीष्भान धतुरो खाई माती कन दच्छे पर्जापती का घर जान बिर्शी रहे तब विष्णुली महादेव आउनु भैन कन्यधान को दिला भयो मेरा हात्मा थापू बने महादेवलाई भुदैन अब कशोगरू भने चिन्ता गरी रहे ताहा उप्रांत महादेवले कन्यधान दिने आज हो विष्णु गय होलान बेला पनी भय होला भने समझेर ब्रिद्ध सन्यासी भई चाड़ाई दच्छे का घर मा खड़ा भई भने ये विष्णु ये दच्छे परजापते मो अती टाड़ा देखी आएं भोक लागी रहाचा मुलाई भिच्छा नदी कन्यधान लिये पनी दिये पनी स्राप दिमला येती सन्यासी रुबय का मादेव बाठ आज्यां भई पचे विष्णु ले भने ये भिच्छुक मेरो ब्यला बित्नला आग्यो कन्यधान भई शके पचे मात्र तिमिलाई भिच्छा दिमला अईले मभई को ठाउमा आई बशा येती विष्णु ले भनिया सोफे को शियां सन्मा भशाए मादेम कस्तु विलामा आई पुग्णु वबने विष्णु ले सुनको कमांडलो ले धारादी दछे परजा पति ले शती देवी को हात समाती विष्णु का हात मा शुमपन लागदा को विलामा पुग्णु बयो र विष्णु ले आफनु म यादे छोपी दच्छे परजापती का आखा जली सती देवी को हात संड्याशी रूपी मादें को हात माँ पारी दिये। त्यों तेखी दच्छे परजा पतेले बड़ो विशाद गरी वने तीमी कपटी रहे चाओ तीमरो विश्वास्मा परदा मेरी पूत्री सती देवी यो अवस्थामा परे। येस्तो पनी हुदो राइचा सत्य युक को बेला चलचाम गरी बिहागरे भगावान को लिला येस्तो पनी हुदो राइचा सत्य युक को बेला चलचाम गरी बिहागरे भगावान को लिला येती दच्छे परजा पतेले भने को सुनी केही उत्तर नदी सती देवी को हात महादेव का हात मा पारी दी अब मजान्चु वनी सन्यासी रूमा देव संगा विदा वै वै कुन्ठ गए बिश्नु गवै पच्छे दच्छे परजा पतेले सती देवी छेव बने ये पुत्री सती देवी पापिस्ट पिस्टु ले छल्डा येस्तो भयो ब्रिद सन्यासी स्वामी पायो तै पनी संदेहन गर हामी छो ती मिलाई हामी पालमला अईले तेसाई संगा जाओ येति आपना पिता दच्छे परजा पतेले भने गो सुनी बहनी हर ले देवता स्वामी पायो समझी सती देवी ले धिक्कार रहे छु भनी बडो विशाद गरी रुना लागिन फिरी मेरो कर्व में येस्ताई लेहे गो रहे छ अब रोई केगरू कस्ताई भाय पनी बाबा महतारी ले दिये का मेरा स्वामी पनी नहीं भनी धैरे भाईन त्याँ परची सन्यासी रूप महादेवले सती देवी छेव आग्या गरे ये इस्त्री अब यहां वशी केगरू आपना घर जाओ तिम्रा बाबा महातारी छेव बिदा हो महादेवकों आग्या बय पची सती देवी दच्छे परजापती र बिरडी शिता गई ये पिता माता मजान्चु भनी विदा मागीं दच्छे पर्जा पतीर विरणी ले बहुताई धहीरे गरे जाउ भनी विदा दिये रशती देवीले प्रणाम गरे विदा भई सन्या शिरुप महादेव का लाडी लागी गईन बाटामा जादा सन्या शिरुप महादेव आग्या गर्चन ये सुन्दरी कोईले गर्देगी न निश्के की सुखामा रहे की ये श्ती कोमल भई की तिमिलाई परिश्रम होला सुष्थ सुष्थ हिन ये ती महादेवले आग्या गरे को सुनी सती दिवी भन्चिन ये स्वामी नसार्चू हजर्को ब्रिदावस्ता भैको छ परिश्रम हुन जाला शुष्त हनी बक्षिनोज मादेवर सती देवी एस्ताई तरहले अने कने कुरा गर्दाई गए सती देवी ले आपना स्वामी का ब्रिदा अवस्ता देखी इब्रिदा अवस्ता भाय का मो एस्ती यूबती मेरा स्वामी लाई कसेली केई गरी मलाय हरी लाईजालान की भनी मनमा सारे चिंता गरी एक कैछिन पनी न छाडी पछी लाग देगाईन कैलास परवत मा पुगदार शन्या सीरूप श्रीमा अधेवले सती देवी को चरित्र हेरना का निमित्त कैलास परवत का टाकुरा मा एक परले चाय को घर उत्पती गरी ये इस्त्री आमरो गर्येयो आई भुगयो वनी देखाए फेरी भीत्र जाओ भोकला आगे होला क्या ही खाओ मलाय परिश्रम बयो एक चिन सुच्चू बनी बीशा भांग धतुरो खाई बाहिर शुते सती देविले त्यो खर को घर देखी आपना बाबा दच्चे परदापती को घर समझी तेस्ता शोणा का घर मा बशे की मलाय आज ये श्त्तो खर को घर मा बशनू परियो पनी बहुद बिशार गरी आखा देखी आशुख साले ए चाड़ी आएं दर बार सुनाई सुनको घर चाड़ी आएं दर बार सुनाई सुनको घर खरले चाको जुपडे मा रुण्चिन दर दर चाड़ी आएं दर बार सुनाई सुनको घर खरले चाको जुपडे मा रुण्चिन दर दर फेरी मेरा कर्म ले एस्तेई पारी ले आयो के गरू भनी मनगुजाई वोण्डे का छेवली आशु पूची घर वित्र पसी हर दा सबै ठाव मा मा कुरा को जालो कशिंगर मात्रे देखिन त्यो देखि कुचाले माकुरा को जालो मिलकाई कशिंगर लगाईन फेरी स्वामी जागा हुदा क्ये खाना देमला भनी खाने कुरा हैर न गईन केही केही पाईनन सारै चिप्त दुखाई सन्या शिरो श्री मादेव सुते का ठाव मा आई गुडा मुनी वशी रही तब चार दिन भय पसी श्री मादेव जागा भयर सती देवी को मुखेरी बने ये पापिष्ट इस्त्री मुला येकलाई बाईरस सुताई आहो वित्रा सुतिस तेशो गरी स्ता पनी तलाई खानू पर्दन ध्योर के खाई स्किखाई नस गिस्ता नाना त्रहले गाली गरी मादेव रिशावनलाय को देखी सती दिवीली आसी इलो मुगरी सन्या सिरुप मादेव का मुखेरी बने ये स्वामी अजूर लाई सारे निंद्रा परे को देखी जागा ग स्किना मसुती की पनी छाई ना या आई वशी रहे चू मईले ता भंडार मा जेत्यो सपपई मिठाई दाती सपपई खाई ता हजूर के खानू होंच शती देवी क्वस्ती बने सदै स्रिंगार गरी रिश्मा पनी रस्मा पनी उजारो मुख गरी स्वामी के भक्तिमा चित भैर भने प्रिये हाम्रो घर यो हैना त्यो खर को वित्तो चियाती भित्र गई एरत फेरी सटी देवी बन्जिन ये स्वामी इंभाई को घर नाश गरी नवाई को घर का खुन्द जाऊं फेरी बनाउन परे हजुर ग्रिद वईवक्षिन जा येस्तो अवस्तामा मैस्त्री जाती अनि कुल्ले बनाई देला येती सती देवीले भने को बचन सुने सन्या सिरो मादेवले उठी खर को भित्तामा लात्ताले हानी मिलकायर कैलास को धर्शन दिन भयो मारी क्यनाना रत्नले जडाऊ गरे को शुबणले बनाई को तेस्तो घर देगी सती दिवी कुशिवई मेरा बाबा दच्छे परजा पति को घर भन्दा पनी अती सुन्दर यो घर कशको हला भनी ठानिन रसन्या सिरोपी मादेवले सती दिवीलाई आपनो रूप दर्शन दिनालाई चोक मा ढाकी लगे रभने इस्त्रे चोक को माजमा गाईका गोवरले मन्डला कार गरी पति देवी सती दिवीले हस्वनी पोती दिन सन्या सिरोप मादेवले पोते को ठाउमा गई निरवल इस्पटिक जस्तो ग्रण भई विशंबर मुर्ती दर्शन दिदावे तब सती दिवीले मनमा आनंद गरी आखा देखी हर्षको आशु बगाई धन्ने रहचु जगदिश्व श्री महदेव स्वामी पाए बनी फुरको माला खलाम पैराई तिन पटक परिक्रमा गरी रत्याहां प्रांत शिवसक्ति सोरूपले रहदा भई इती श्री श्कंदम कुराप पुराणे केदार खंडे मागमात्मे कुमार अगर्ष्ते संबादे श्री सस्तानी परमसुराय भत्यकतायो सती देवी पती ग्रिह गमन बन्हाम चतुत अध्यायो सारे खुशी भईन बरा हाशिन सत्ते बती कैलाश पती माहा देवकु तर्थ दर्षन पाये पचे सारे खुशी भईन बरा हाशिन सत्ते बती कैलाश पती माहा देवकु तर्षन पाये पचे धर्षन पाये पचे सब्सक्राइब नबन्होला धन्यवाद